जी हाँ नमस्कार किसान भाइयों, किसान वीरों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके ही अपने हरियाणा मौसम समाचार के इस वीडियो में। जी हाँ, यहाँ आप जानेंगे अपने शहर, अपने गांव, अपने कस्बे की मौसम की ताज़ा रिपोर्ट। अगर आप हरियाणा के किसी भी ज़िले से इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। अगर आप हरियाणा ज़िले की मौसम की ताज़ा अपडेट पाना चाहते हैं तो प्लीज़ TR NEWS को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, बता दें हरियाणा में गर्म होने लगा है मौसम, 30 डिग्री की ओर अग्रसर हुआ दिन का तापमान। जी हाँ, मौसम में लगातार बदलाव जारी है। मौसम गर्म होने की सूचना माह के दूसरे पखवाड़े में लगाई जा रही थी, लेकिन पहले पखवाड़े में ही तापमान तेजी से बढ़ना शुरू हो गया है। दिन में गर्मी महसूस हो रही है। दिन का तापमान 28 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया है और तेजी से 30 डिग्री सेल्सियस की ओर अग्रसर है। मौसम विभाग ने भी मौसम में बदलाव की कोई संभावना नहीं जताई है। ऐसे में संभव है कि आने वाले समय में तापमान में और वृद्धि देखने को मिल सकती है, यानी अब गर्मी का दौर शुरू हो चुका है। मार्च में ही लोगों के पसीने छूटेंगे। संभावना जताई जा रही है कि इस महीने अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस के पार हो सकता है। तेजी से बढ़ता तापमान ठीक नहीं है। कृषि एवं कल्याण विभाग के पूर्व तकनीकी अधिकारी डॉक्टर एसपी तोमर ने बताया है कि मार्च माह में अचानक तेजी से बढ़ता तापमान ठीक नहीं है। पहले पखवाड़े में तापमान 30 डिग्री से नीचे बना रहना चाहिए। उम्मीद भी यही की जा रही है, लेकिन दो दिन से तापमान में लगातार वृद्धि देखने को मिल रही है, जिस कारण 15 मार्च से पहले ही तापमान 30 डिग्री के पार जा सकता है। हालांकि गेहूं की फसल की दृष्टि से मार्च के दूसरे पखवाड़े में वृद्धि होनी चाहिए। इससे फसल धीरे-धीरे पककर तैयार होगी और फसल उत्पादन भी अच्छा होगा। अचानक घटता व बढ़ता तापमान फसलों पर नकारात्मक प्रभाव डालता है। देश भर में कैसा मौसमी सिस्टम रहेगा हम आपको बताते हैं। मौसम विभाग के मुताबिक इस पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी पाकिस्तान और आसपास के इलाकों पर बना हुआ है। यह आज रात तक जम्मू कश्मीर तक पहुंच जाएगा। प्रेरित चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र राजस्थान आसपास के क्षेत्र पर बना हुआ है। एक टर्फ रेखा दक्षिण महाराष्ट्र से गुजरात होते हुए दक्षिण राजस्थान पर बने चक्रवाती हवाओं के क्षेत्र तक फैली हुई है। दक्षिण बांग्लादेश के ऊपर सर्कुलेशन देखा जा सकता है। जी हाँ, ये थी हरियाणा से जुड़ी हुई मौसम की ताज़ा अपडेट। मिलते हैं आप सभी को अगले वीडियो में, तब तक TR NEWS के साथ बने रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। जी हाँ, जय हिंद, जय भारत।